Chapter 2। Ptolemy राजवंश के संस्थापक शासक जिसके हाथों में, जैसा कि पहले ही कहा जा चुका है, सिकंदर की मृत्यु के बाद मिस्र का राज्य गिर गया। ग्रेट सिकंदर की सेना में एक मैसेडोनियन सेनापति था। के हालात, उसका जन्म और वे घटनाएं जिनके कारण उसने सिकंदर की सेवा में प्रवेश किया, कुछ अनोखे थे। उनकी मां, जिनका नाम अर्सिनोए था, एक व्यक्तिगत थीं। सिकंदर के पिता मैसेडोन के राजा फिलिप का पसंदीदा और साथी। फिलिप ने लंबाई में अर्सिनो को अपने दरबार के एक निश्चित व्यक्ति से शादी कर दी। लगस। शादी के बहुत कम समय बाद टॉलेमी का जन्म हुआ। फिलिप ने इलाज किया बच्चे को उसी विचार और एहसान के साथ जो उसने दिखाया था। माँ। लड़के को लैगस का पुत्र कहा जाता था, लेकिन शाही दरबार में उसकी स्थिति मैसेडोन के रूप में उच्च और सम्माननीय था, और ध्यान जो उसने प्राप्त किया था उतने ही महान थे जितना कि यदि वह वास्तव में एक पुत्र होता तो आनंद लेने की उम्मीद कर सकता था। राजा का। जैसे जैसे वह बड़ा हुआ, वह काफी के आधिकारिक स्टेशनों पर पहुंच गया। जिम्मेदारी और शक्ति। समय के दौरान टॉलेमी के माध्यम से एक निश्चित लेन देन हुआ। फिलिप के साथ गंभीर कठिनाई में खुद को शामिल किया, हालांकि उसी माध्यम से वह सिकंदर को बहुत मजबूती से अपना मित्र बनाया। फारसी का एक प्रांत था। कारिया नामक साम्राज्य एशिया माइनर के दक्षिण पश्चिमी भाग में स्थित है। इस प्रांत के गवर्नर ने अपनी बेटी को फिलिप को एक की पत्नी के रूप में पेश किया था। उसके पुत्रों का नाम सिकंदर के सौतेले भाई अरिदेस रखा गया। सिकंदर की मां, जो एरिडेस की मां नहीं थी, वह इस प्रस्तावित शादी से ईर्ष्या करती थी। वह सोचा कि यह अरिडेस को सार्वजनिक रूप से आगे लाने की एक योजना का हिस्सा था। ध्यान दें और अंत में उसे फिलिप के सिंहासन का उत्तराधिकारी बना दिया, जबकि वह बहुत थी। वह चाहती है कि यह शानदार विरासत उसके अपने बेटे के लिए सुरक्षित रहे। तदनुसार उसने सिकंदर को प्रस्ताव दिया कि उन्हें एक रहस्य भेजना चाहिए। फारसी गवर्नर को दूतावास और उसे प्रतिनिधित्व करें कि यह बहुत कुछ होगा। उसके और उसकी बेटी दोनों के लिए बेहतर है कि उसके बदले सिकंदर हो। एक पति के लिए अरिडियस की, और यदि संभव हो तो फिलिप की मांग करने के लिए उसे प्रेरित करें।
उसे परिवर्तन करना चाहिए। सिकंदर ने आसानी से इस योजना में प्रवेश किया और विभिन्न दरबारियों, टॉलेमी बाकी के बीच इसे पूरा करने में उसकी सहायता करने का बीड़ा उठाया। दूतावास भेजा था। कैरिया के गवर्नर इस बदलाव से बहुत खुश थे। उन्होंने उसके सामने प्रस्ताव रखा। वास्तव में पूरी योजना बहुत चल रही थी। सफलतापूर्वक अपनी उपलब्धि की ओर जब किसी न किसी तरह से फिलिप साजिश का पता चला, वह तुरंत सिकंदर के अपार्टमेंट में गया, अत्यधिक आक्रोश और क्रोध से उत्साहित। उसने कभी अरिडियस बनाने का इरादा नहीं किया था, जिसका जन्म माता की ओर से अस्पष्ट और नीच था, उसके सिंहासन का उत्तराधिकारी। और उसने सिकंदर को कड़वे शब्दों में धिक्कारा कि वह इतना नीच और नीचा है। फारसी गवर्नर की बेटी से शादी करने की इच्छा के रूप में एक आत्मा को पतित करना, एक मनुष्य जो वास्तव में मात्र दास था, जैसा कि उसने कहा, एक जंगली राजा का। इस प्रकार सिकंदर की योजना पूरी तरह से विफल हो गई और इसलिए उसके पिता नाराज थे। उन अधिकारियों के साथ जिन्होंने इसके निष्पादन में सहायता करने का वचन दिया था कि वह उन सभी को राज्य से निकाल दिया। टॉलेमी इस फरमान के परिणामस्वरूप कुछ वर्षों के लिए अपने देश से निर्वासन के दौरान भटकते रहे, जब तक कि लंबाई नहीं हो गई। फिलिप की मृत्यु ने सिकंदर को उसे वापस बुलाने में सक्षम बनाया। सिकंदर ने अपने पिता का उत्तराधिकारी बनाया मैसेडोन के राजा के रूप में, और तुरंत टॉलेमी को अपना एक प्रमुख बना दिया। जनरलों टॉलेमी वास्तव में मैसेडोनियन सेना में एक बहुत ही उच्च कमान के लिए उठे और सभी विख्यात विजेताओं में स्वयं को बहुत प्रतिष्ठित किया। बाद के अभियान फारसी आक्रमण में टॉलेमी ने इनमें से एक की कमान संभाली। सेना के तीन भव्य विभाजन और उसने बार बार सबसे अधिक संकेत दिया। अपने स्वामी के कारण सेवाएं। वह सबसे दूर और पर कार्यरत था। खतरनाक उद्यम और अक्सर के मामलों के प्रबंधन के साथ सौंपा गया था। अत्यधिक महत्व। वह अपने सभी उपक्रमों में बहुत सफल रहा। वह सेनाओं पर विजय प्राप्त की, दुर्गों को छोटा किया, मोलतोल कर संधियां की और प्रकट किया, एक शब्द में सैन्य ऊर्जा और कौशल की उच्चतम डिग्री। उसने एक बार सिकंदर की जान बचाई थी।
एक खतरनाक साजिश की खोज और खुलासा करके जो बनाई गई थी राजा के खिलाफ। सिकंदर के पास इस एहसान का बदला लेने का अवसर था, एक के माध्यम से दैवीय अंतःक्षेपण उसे प्रदान किया गया। यह कहा गया था कि व्यक्त उद्देश्य के लिए उसे अपनी कृतज्ञता प्रकट करने में सक्षम बनाना। टॉलेमी एक जहर से घायल हो गया था। तीर और जब चिकित्सकों के सभी उपचार और मारक विफल हो गए थे और रोगी स्पष्ट रूप से मरने वाला था, इलाज का एक प्रभावी साधन सामने आया। एक सपने में सिकंदर को और बदले में टॉलेमी को बचाया गया था। जब सिकंदर की जीत पूरी हो गई तो सुसा में बड़े आनंद के साथ टॉलेमी को एक स्वर्ण मुकुट से सम्मानित किया गया था और उनकी शादी बड़े ही धूमधाम से हुई थी। और समारोह सबसे प्रतिष्ठित में से एक की बेटी आर्टाकामा के लिए। फारसी सेनापति रात भर शराब पीने और मस्ती करने के बाद अचानक सिकंदर की मौत हो गई। बाबुल उसका कोई पुत्र इतना बड़ा नहीं था कि वह उसका उत्तराधिकारी बन सके और उसका विशाल साम्राज्य अपने सेनापतियों में विभाजित था। टॉलेमी ने मिस्र को अपने हिस्से के लिए प्राप्त किया। वह एक बड़ी सेना और बड़ी संख्या के साथ तुरंत अलेक्जेंड्रिया की मरम्मत की। ग्रीक परिचारक और अनुयायी और वहां एक शासन शुरू हुआ जो जारी रहा। बड़ी समृद्धि और वैभव में चालीस वर्षों तक देशी मिस्रवासी थे। बेशक अधीनता और बंधन में कमी। सेना में सभी कार्यालय और सभी नागरिक जीवन में विश्वास और उत्तरदायित्व के स्थान यूनानियों द्वारा भरे गए थे। सिकंदरिया एक ग्रीक शहर था और यह एक बार सबसे महत्वपूर्ण वाणिज्यिक में से एक बन गया। उन सभी समुद्रों में केंद्र। यूनानी और रोमन यात्रियों ने अब एक भाषा खोज ली। मिस्र में बोली जाती है जिसे वे समझ सकते हैं और दार्शनिक और विद्वान के संबंध में वे लंबे समय से जो जिज्ञासा महसूस कर रहे थे उसे संतुष्ट कर सकते हैं। संस्थानों और स्मारकों और की अद्भुत भौतिक विशेषताओं, देश सुरक्षा और खुशी के साथ। एक शब्द में एक ग्रीक का संगठन, प्राचीन साम्राज्य पर सरकार और महान की स्थापना। अलेक्जेंड्रिया शहर के व्यापारिक संबंधों ने मिस्र को बाहर निकालने की साजिश रची।
इसके आच्छादन और एकांत से और इसे कुछ हद तक खोलने के लिए। संभोग, साथ ही इसे बाकी के अवलोकन के तहत पूरी तरह से लाने के लिए। मानवता। टॉलेमी ने वास्तव में इन उद्देश्यों को पूरा करने के लिए इसे अपनी नीति का एक विशेष उद्देश्य बना लिया। उन्होंने बड़ी संख्या में यूनानी विद्वानों, दार्शनिकों, कवियों और कलाकारों को आमंत्रित किया। अलेक्जेंड्रिया आओ और अपनी राजधानी को अपना निवास बनाओ। उन्होंने एक एकत्र किया विशाल पुस्तकालय जो बाद में अलेक्जेंड्रियन पुस्तकालय के नाम से पुस्तकों और पांडुलिपियों के सबसे प्रसिद्ध संग्रहों में से एक बन गया था, कभी बनाया। हमारे पास विशेष रूप से इस पुस्तकालय के संदर्भ में अधिक अवसर होंगे। अगला अध्याय।